Hello guys, welcome back to my channel solution by me Shipra और मैं हूं शिप्रा। गाइस, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बालों की deep conditioning kaise kr skte हैं। ये बहुत ही बेनिफिशियल मास्क बनाने में जा रही हूँ। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। अभी आप देख सकते हैं कि मैंने, मैंने अपने बालों पे इसको लगाया है तो इसके बाल में कितनी ज़्यादा शाइनिंग है मेरे बालों में, आप ये देख सकते हैं। और ये आप खुद भी आप इस तरह का रिजल्ट ज़रूर पाएंगे। और अगर आपके साथ, आपके बाल dry हो गए हैं, frizzy हो गए, डैमेज हो गए हैं, तो उससे भी आपको बालों, उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और इसको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे लगाना है। और हाँ, अगर आपने, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नीचे देख लीजिए सब्सक्राइब बटन अगर आपका रेड है तो प्लीज़ उसको टच करके ग्रे कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हो। और गाइस एक चीज़ और, मैं अपने बालों में जो कंडीशनिंग मैंने किया है deep conditioning, और आप इसका रिजल्ट आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको मैं एक दो टिप्स भी बताऊंगी कि जिसको आ, करने से आपके जो बाल हैं वो काफ़ी स्मूथ और शाइनिंग हमेशा बने रहेंगे, शाइन हमेशा आपके बालों में रहेगी, कोई मानसून आने का भी डर नहीं रहेगा कि क्योंकि लोग बोलते हैं कि मानसून आने, मानसून जब आता है तब आपके बाल ख़राब हो जाते हैं या हेयर फॉल होने लगता है। बट जो मैं मेरे तरीके से आप करेंगे तो आपकी इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं आप खुद देख सकते हैं और अभी भी आप देख सकते हैं मैंने अपने बालों में कुछ नहीं और शाइनिंग देख सकते हैं मेरे बालों में। और इसके, इससे आपके बाल की ग्रोथ भी होगी और बालों का टेक्सचर भी बहुत अच्छा होगा। तो गाइस मेरे चैनल को पूरा देखिएगा और मैं आपको बताती हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो।
गाइस मास्क बनाने के लिए सबसे पहले आपको हंकर्ड चाहिए। हंकर्ड मतलब तीन चार चम्मच आप दही को छान दीजिए, एक घंटे तक रख दीजिए, उसका सारा पानी निकल जाए। इस तरह से थिक दही आपको चाहिए, जिस तरह से आपकी बालों की लेंथ है उसके अकॉर्डिंग आपको दही लेना है। और इसको लेने के बाद आपको जो मैंने घर पे homemade shampoo वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो वो देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं दे दूंगी। उसका मैंने जो घोल बनाया था उसको मैंने बॉटल में भर के रखा हुआ था, जैसे आप देख सकते हैं। तो इसमें मैंने आंवला, रीठा, सिकाकाई लेकर कूट करके रात भर भिगो दिया था पानी में। नेक्स्ट डे मैंने उबाल करके उसमें करी पत्ता और नीम के पत्ते डालकर उबाल करके उसको छान लिया था। उसका ही ये रस है, इसको मैंने फ्रिज में स्टोर किया था। जब शैम्पू करना होता है मैं इससे शैम्पू भी कर लेती हूँ। और इस तरह से घोल है, इसको आप एक से दो चम्मच डालेंगे। इसको कैसे बनाना है इसका मैं लिंक दे दूंगी, आप उसको चेक कर लीजिएगा। तो इस तरह ये घोल बनाने के बाद इसमें एक से दो चम्मच डालना है। गाइस ये आपके बालों में नेचुरल शाइनिंग, शाइनिंग देकर जाता है, आपके बालों का टेक्सचर सुधारता है और आपके बाल बहुत ज़्यादा स्मूथ शाइनी हो जाते हैं। और दही से आपके बालों से डैंड्रफ, बालों की डैंड्रफ भी निकलती है और बाल को बहुत ज़्यादा स्मूथ बनाता है। तो इस तरह से एक से दो चम्मच आप ले सकते हैं। लेने के बाद आपको यहाँ पर लेना है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल अगर आपके पास नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं या मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑलिव ऑयल लिया है एक चम्मच, एक छोटा चम्मच लेना है, इस तरह डालना है। उसके बाद आपको कैस्टर ऑयल लेना है। ऑलिव ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको कैस्टर ऑयल डालना है। कैस्टर ऑयल भी आपको एक चम्मच डालना है।
तो मेरी बॉटल टूट गई थी तो मैंने इसमें भर के रख लिया था। तो इस तरह से आपको इस तरह अच्छे से मिक्स करना है। इस मास्क को आप लगाइए, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, आपके बाल को स्मूथ बनाता है, शाइनिंग बनाता है और शाइन लेकर आता है आप लेकर आता है आपके बालों में। इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स करना है, बहुत अच्छे से फेट करके रखना है। जिस तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है। इसको फिर मैं आपको बताऊंगी कैसे इसको बालों पे लगाना है। इसको लगा के इसका बहुत बेनिफिट है और आपके बाल अगर बहुत ज़्यादा डैमेज या frizzy हो चुके हैं तो आपके बाल को बहुत ज़्यादा स्मूथ शाइन वाला बनाता है। इसको आप हफ्ते में एक से दो बार कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि उसको कैसे लगाना है अपने बालों पे। सबसे पहले अपने बालों पे ये मोटे कॉम वाला जो कंघा आता है वो आप इसको अच्छे से अपने बालों को सुलझा लेंगे और सुलझाने के बाद आपको इस तरह से लेना है मास्क। थोड़ा अपने हाथों से भी लगा सकते हैं या ब्रश की मदद से भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने छोटे छोटे सेक्शन लेने हैं अपने बालों के, जो नीचे लेंथ होती है वहाँ से आपको स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर इस तरह से जिस तरह से आप देख सकते हैं कि मसाज करके मल्टीफाई करते हुए दो फिंगर से आपको इस तरह से करना है। इस तरह से मसाज करने से आपके बाल में अच्छे से ये पेनिट्रेट हो जाता है और आपके बाल को स्मूथ बनाता है। तो इस तरह करने से आप पूरे हेयर पे भी लगा सकते हैं। अगर आपके नीचे हेयर लेंथ पे अगर आपको ज़्यादा डैमेज हो गए हैं तो या आपके दो मुँहे बाल हो गए हैं तब भी आप इसको यूज़ इस तरह से लेंथ पे भी लगा सकते हैं, या तो अगर पूरे बाल डैमेज है तो पूरे बाल में भी लगा सकते हैं, या आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे इसको लगाते हैं। तो इस तरह मैंने पूरे लेंथ पे अपने मैं लगा लूँगी। तो इस तरह छोटे छोटे सेक्शन लेकर आपको मल्टीफाई करते हुए आपको इस तरह लगाना है, बालों में अच्छे से पेनिट्रेट करना है, एक दो मिनट तक मसाज करते रहना है। इस तरह से मिक्स करके दोनों बालों को इस तरह जैसे आप देख सकते हैं इस तरह करना है। करने के बाद इसको आपको लगाकर एक घंटा छोड़ देना है, उसके बाद नॉर्मल पानी से आपको धुलना है। आगे मैं वीडियो में बताऊंगी कैसे। तो आप इस तरह लगा सकते हैं पूरे बालों में अपने।
गाइज मैंने अपने बालों की लेंथ पे लगा लिया है। एक्चुअली क्या हुआ, अभी कुछ दिन पहले मैंने ये मास्क लगाया हुआ था, अभी मेरा वन वीक नहीं हुआ है कि जो मैं दोबारा, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी, इस वजह से मैंने नीचे नीचे अभी बालों में लगा लिया है, क्योंकि नीचे के बाल ज़्यादा ही डैमेज होने लगते हैं जब बाल लंबे होते हैं, आपको पता है, तो आपके नीचे के बाल ही ज़्यादा डैमेज होते हैं, ऊपर तो आपके नए बाल निकलते हैं। तो इस तरह मैंने अभी नीचे लगाया। उसके बाद आपको इस कॉम्ब से अच्छे से इसको धीरे धीरे यहाँ से पकड़कर इस तरह करना है, इस तरह छोड़ देना है। और गाइस एक चीज़ का मैं बताना चाहती हूँ कि ये हेयर मास्क लगाने के बाद आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली या स्टिकी से फील होगा आपके बालों में। अगर आप कहीं नहीं जा रहे हैं तो आप इसको सुबह लगाइए, इसको पानी से वैसे ही वॉश करना है। एक घंटे के बाद वॉश करने के बाद आप इसको छोड़ दीजिए ओवरनाइट और दूसरे दिन नेक्स्ट डे आप अपना शैम्पू कर सकते हैं। बट अगर आप इसकी बदबू या क्या स्मेल इसकी आपको पसंद नहीं आ रही है या आप आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप इसको एक घंटे बाल में लगने के बाद आप इसको डायरेक्ट शैम्पू भी कर सकते हैं। बट ज़्यादा बेनिफिट आपको तभी मिलेगा जब आप इसको ओवरनाइट छोड़ देते हैं धुलने के बाद, क्योंकि क्या होता है रात भर जितने इसमें इंग्रेडिएंट्स पड़े हुए हैं तो सारा रात भर आपके बालों में अच्छे से एब्जॉर्ब होता है और नेक्स्ट डे जब आप शैम्पू कर लेते हैं तो जितने भी इसमें ऑयल और जितना मैंने सब कुछ डाला हुआ है तो सब निकल जाएगा। तो इस तरह इसको आप लगाइए और इसको आधे घंटे या एक घंटा जितना भी आपके पास टाइम है, बट एक घंटा अगर लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो एक घंटा लगाने के बाद आप इसको नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको छोड़ दीजिए ओवरनाइट और नेक्स्ट डे आप शैम्पू कर लीजिए। बट जैसे मैंने पहले बताया, अगर टाइम नहीं है तो आप इसको धुल सकते हैं, शैम्पू कर सकते हैं। गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you guys.